आइए बढ़ते हैं हम अपने उन ब्रिलियंट पर्सनालिटीज़ की तरफ, उन बेहतरीन टीचर्स की तरफ जो हमें गाइड करते हैं। हमेशा व्यूअर्स एक ही बात करती हूँ कि मैं यहाँ पे एक स्टूडेंट के तौर पे आती हूँ और डॉट्स को कनेक्ट करती हूँ, डिफरेंट सेगमेंट्स को कनेक्ट करती हूँ, और स्पेशली जो हमारा स्कॉलर्स के साथ सेगमेंट होता है उसमें ऑब्जेक्टिव यही होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीखूं, क्योंकि जो नॉलेज इन लोगों के पास है उस नॉलेज का हम ख्वाब ही देख सकते हैं, because these are very brilliant and accomplished people जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ डेडिकेट कर दी हैं। तो आइए इनसे अपनी नॉलेज में इजाफा करते हैं। सबसे पहले वो पर्सनैलिटी जिनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, हमारे बहुत ही प्यारे भाई हैं, स्कॉलर हैं, राइटर हैं, चेयरमैन ऑफ नेशनल उलमा काउंसिल, हमारे साथ हैं मुफ्ती ताहिर तबस्सुम साहब। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप, खैरियत से?
अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, सिर्फ आप ही स्टूडेंट नहीं, हम भी स्टूडेंट हैं। चूँकि हमारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि माँ की गोद से गोर तक इल्म हासिल करो, लिहाजा ज़िंदगी भर बंदे को स्टूडेंट ही रहना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
और आपकी क्वालिटी है कि आप ऑन एयर इसका ऐलान करती हैं और इसका बड़ा बेनिफिट होता है, फ़ायदा होता है कि बंदे के इल्म में, नॉलेज में इजाफ़ा होता रहता है जब तक वो सीखने का मुतमन्नी होता
देखिए, आप दुनिया के लिए मुफ्ती साहब हैं, मेरे लिए तो आप मेरे ताहिर भाई हैं। और मैं ये बात बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहती हूँ व्यूअर्स के, अगर मैं हर साल रमज़ान ट्रांसमिशन कर पाती हूँ तो वो सिर्फ इसलिए कर पाती हूँ ताहिर भाई जैसे सपोर्टिव और प्यार करने वाले भाई जो गाइड करते हैं। कोई गलत बात कहती हूँ तो मुझे उस पर करेक्ट करते हैं और कहते हैं बेटा जुगन फौरन इस्लाह कर लो अपनी, which is the way to do it.
है। बिल्कुल,
So the point is, ऐसे टीचर से सीखने को भी दिल चाहता है।
हाँ, एक दूसरे से सीखना चाहिए, बिल्कुल ऐसे ही।
बिल्कुल। एंड then of course एक और बहुत प्यारे भाई, very soft spoken and gentle personality, मुस्कुराते मुस्कुराते ऐसी ऐसी बातें हमें समझा जाते हैं कि हम कहते हैं इतनी बड़ी बात समझा दी। अल्लामा हसन रज़ा बाकिर हमारे साथ हैं from the institute of Minhajul Hussain. अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
RAMADAN मुबारक।
खैर मुबारक, आपको बहुत मुबारक हो तमाम नाज़रीन सामीन को।
अच्छा, अब मुस्कुराते हुए और हैप्पी चेहरे के साथ बात ऐसी करने जा रही हूँ जो बहुत से लोगों के लिए तकलीफदेह होती है। यतीम और यतीमों के हक पे हमने बात करनी है, लेकिन पहले ये तो एक्सप्लेन कर दे हमें कोई कि यतीम की डेफिनेशन क्या है।
जी मुफ्ती साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम और बुनियादी बात है। मोस्टली ये होता है कि इस तरह के प्रोग्राम्स में और ट्रांसमिशंस में, डिस्कशंस में ये तो होता है कि यतीमों के हुकूक पर बात की जाती है या उन पर शफ़क़त और रहम करने की बात की जाती है, लेकिन उसकी डेफिनेशन क्या है ये लोग, और इसके अंदर लोगों को बहुत सारी गलत फहमियाँ भी होती हैं। तो ये बात समझ लीजिए कि वो नाबालिग बच्चा, वो नाबालिग बच्चा सन्ने बलूगत को पहुँचने से पहले की जो एज है उसमें रहने वाला जो बच्चा जिसके सर से शफ़क़त पिदरी का साया उठ जाए, हाँ वालिद न रहे, बाप का इंतकाल हो जाए, वो साया न रहे, उसको शरी तौर पर यतीम कहा जाता है।
अब्बू का, फादर का,
उसको
क्योंकि देखिए वेस्टर्न वर्ल्ड में ऑर्फन का यूज़ किया जाता है वर्ड, और उसमें उसका ऑब्वियसली डेफिनेशन ये होती है कि माँ और बाप दोनों ना हो।
जी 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 जी
सो लोग अक्सर ये कहते हैं कि वो कहाँ से यतीम है, उसके उसकी माँ तो जिंदा है।
हाँ नहीं नहीं नहीं, बल्कि बल्कि इसमें मैं इसकी क्लैरिफिकेशन में एक बात ऐड करता हूँ।
तो ये वाली बात क्लियर करनी ज़रूरी थी।
एक हदीस शरीफ बहुत ईमान अफरोज़, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले रोज़े क़यामत, रोज़े महशर, जन्नत का दरवाज़ा मेरे लिए खुलेगा और मैं अंदर एंटर होऊंगा उसके। तो फरमाया मैं अंदर दाखिल होऊंगा, फर्स्ट पर्सन मैं हूँ, तो आगे से खातून आएगी।
खातून आएगी।
आप समझ गई कितनी प्यारी बात है।
नहीं, लेकिन वो पूरा वाकया बताए ना, मैं तो समझ गई क्योंकि आपने मुझे पहले बताया है।
यानी नहीं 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 वो ठीक, वो मैं कह रहा हूँ कितनी प्यारी बात, कितनी ईमान अफरोज़ बात है। तो वो खातून आगे से आएंगी तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे भाई आप क्या हो और कौन हो, मुझसे पहले कैसे? तो उस वक्त वो अर्ज़ करेंगी कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वो औरत हूँ जो अपने यतीम बच्चों की परवरिश के लिए बैठी रही, मैंने अपने आप को रोके रखा, सेकंड मैरिज मैंने नहीं की, सिर्फ इसलिए इसलिए मुझे ये मकाम मिला है। तो इससे भी ये पता चलता है कि यतीम उसको कहते हैं जिसके सर पर बाप का साया ना हो, माँ हो भी तब भी वो यतीम है। एक और गलतफहमी ये भी पाई जाती है हमारे यहाँ, कहते हैं कि जिसका बाप ना हो उसको यतीम कहा जाता है और जिसकी माँ ना हो उसको मिस्कीन कहा जाता है। हाँ, ये बहुत सारे इलाकों में पाकिस्तान में, तो ये भी टोटली मिसअंडरस्टैंडिंग है कि ऐसी बात नहीं है कि जिसकी माँ ना हो उसको मस्कीन की डेफिनेशन और है। मस्कीन तो मोहताज को कहते हैं जो साहिब निसाब ना हो, ज़रूरतमंद हो, हाजतमंद हो, तो उसके नीचे हर किस्म का गरीब आता है, उसको मस्कीन कहते हैं। तो यतीम ये समझ लीजिए नाबालिग को कहते हैं, बालिग हो जाए तो फिर यतीम नहीं रहेगा। लिहाजा यतीमी के जितने अहकाम हैं वो तब उस पर लागू होंगे, नाफिज होंगे जब वो नाबालिगी के उम्र में।
अच्छा मुफ्ती साहब, आपको पता है मैं बहुत नालायक हूँ, इसलिए मैं मज़ीद क्लैरिफिकेशन मांगूंगी। ना बालिग मीन्स प्यूबर्टी को हिट करना या एक सर्टन एज को हिट करना। एक होता है ना जिसको हम अंग्रेज़ी में प्यूबर्टी की एज कहते हैं कि लड़का तो उस एज तक बात हो रही है या 18 साल 16, क्योंकि मुझे थोड़ी कंफ्यूजन होती है,
जी असल असल तो बात यह है कि शरी तौर पर बालिग तो बालिग की तो वही है निशानी अलामात जो आप शरीयत में बताई गई हैं, लेकिन चूंकि वो हिडन होती है ना, तो शरीयत ने ऊपर अलामत रखी है, लिहाजा अब कंसीडर वो एज ही होगी।
जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं प्यूबर्टी। हम्म, अच्छा ठीक है,
अब हमारे फुकहा ने कहा कि कोई भी अलामत किसी के सामने ना हो तो आप पता करना चाहें कि कौन बच्ची कब बालिग हो गई, बच्चा कब बालिग हो गया, तो पंद्रह साल उन्होंने कहा बच्ची की एज और अठारह साल बच्चे की एज, तो लिहाजा ये एज है, तो उससे पहले पहले उस पर अहकाम वही नाफिज होंगे।
चले परफेक्ट हो गया। मैंने कहा हाँ
उसके साथ रवैया, उसने सलूक, प्यार, मोहब्बत, मामलात, उसका ख्याल उससे पहले उसी तरह रखा जाएगा जिस तरह एक यतीम का रखा जाएगा।
डेफिनेशन क्लियर हो गई। अब अल्लामा साहब आप इसमें क्या ऐड करना चाहेंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, यतीम अगर अरबी ज़ुबान के एतबार से मैं बात करूं तो लुग़वी एतबार से यतीम मुनफरिद चीज़ को कहते हैं, जैसे दुर्रा यतीमा मुनफरिद मोती के लिए बोला जाता है। इसी तरह चूँकि जो बच्चा बुलूग़त से पहले बाप का साया सर से उठ गया, उसे तन्हाई का एहसास होता है, तो इस तन्हाई के एहसास की वजह से उसे यतीम कहा जाता है। और फिर देखिए, हमारा इस्लाम तो बहुत वसी दीन है। अगर किसी इंसान के सर से बाप का साया उठ जाए तो उसे यतीम कहते हैं, और किसी जानवर के सर से माँ का साया उठ जाए तो उसे यतीम कहते हैं। जानवरों में उसे कहा जाता है कि जिसके सर से माँ का साया उठ जाता है। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी तन्हाई को मद्देनज़र रखते हुए, आपने देखा कि एक बच्चा है जिसे कुछ लोग रोड पे डांट डपट कर रहे हैं, सरजनिश कर रहे हैं कि हमारा बाप है तुम्हारा बाप नहीं है, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ये कमी महसूस ना हो इसलिए फरमाया कि अगर कोई तुमसे ये पूछे कि तुम्हारा बाप कौन है तो तुम मेरी तरफ इशारा करो कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मेरे वालिद हैं। इसी तरह अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम का भी एक फरमान मुबारक है कि जिसमें आपने इसी तन्हाई को मद्देनज़र रखते हुए कि वो जो बच्चा जिसके सर से बाप का साया उठ गया है, कि कूफा के वो यतीम कि जिन्हें कमी महसूस होती थी बाप की, आपने उन्हें फरमाया अगर कोई तुमसे ये पूछे कि तुम्हारा बाप कौन है तो तुम कहा करो कि अली मेरे वालिद हैं। यानी दर हकीकत वही यतीम जो एक इनफिरादियत या एक तन्हाई के माना में होता है, तो चूंकि बाप का साया उठ जाए तो सबसे ज़्यादा इंसान उस वक्त महसूस करता है कि वो जो एक साया था मेरे सर से उठ गया कि जिसने मुझे शेल्टर देना था।
अच्छा, बट अब मैं एक बड़ा अजीब सा सवाल पूछूंगी, लेकिन पूछना ज़रूरी है क्योंकि मेरी बहुत सी बहनें इस वक्त स्क्रीन पे आप लोगों को देख रही हैं।
तो फिर वो बच्चा क्या है जिसका बाप जिंदा है लेकिन उसने अपनी बीवी और बच्चों से मुंह फेर लिया? देखिए, ये आजकल अनफॉर्चुनेटली हर दूसरे घर की कहानी है कि घर का जो मर्द था उसने कहीं और शादी कर ली या बीवी को छोड़ के चला गया और फिर मुड़ के बच्चों का सर पे छत तक के पैसे नहीं प्रोवाइड किए। तो वो बच्चा फिर क्या है और उसकी फिर क्या बनती है डेफिनेशन? क्योंकि देखिए, बाप होने के बावजूद भी बाप कहे कि मैं तुम मैं मानता ही नहीं हूं, मैं देख, एक तो सोसाइटी के है ना रूल्स,
नहीं नहीं, असल में असल में मेरी बहन ये ये नहीं बात कि ये नहीं बात कि कफालत सिर्फ यतीम की करनी है, ये बात नहीं है कि आपने खर्च सिर्फ यतीम के करना है।
तो क्या वो बच्चा यतीम नहीं होता? अच्छा ठीक है,
हर मुस्तहिक, हर मोहताज, हर मजबूर, हर जो तही दस्त है, तंग दामन है, उस पर आपने आ, क्या कहते हैं खर्च करना है, उसके काम आना है, हाथ बटाना। यतीम हो, मस्कीन हो, फ़कीर हो, बेवा हो, तो वो बच्चा जिसका बाप उसकी उसकी माँ को भी पूरी फैमिली को छोड़ के चला गया, अगर वो भी मुस्तहिक है तो उसका भी उसी तरह ख्याल करना है, उससे बढ़कर ख्याल करना है जिस तरह यतीम का किया जाता है।
सही है, लेकिन हम उसको यतीम नहीं कहेंगे क्योंकि बाप हयात है।
हाँ, ये यतीम नहीं कहेंगे। हाँ, और हमारे भाई ने एक जो बात कही है ना
ठीक। नहीं, मेरी एक दफ़ा किसी ने बुलाया ना मुझे किसी एक बच्चे से और कहा कि इसको आप यतीम ही समझे। मैंने कहा एक तो बच्चे के सामने आप कैसी बात कर रहे हैं, ठीक है ना, बच्चे को कहना कि तुम ये, मैंने कहा क्यों, इनके अब्बू को क्या हुआ?
जी, हाँ, नहीं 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 नहीं,
कहते हैं ਮਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ चला गया तो यतीम ही है।
हाँ,
नहीं नहीं,
मैंने कहा ये तो
नहीं नहीं नहीं, हाँ, वो
शरीयत
यतीमी नहीं होती फ्रॉम what I understand.
टेक्निकली ये और शरई तौर पर वो यतीम। एक बड़ी प्यारी बात उसमें एक मुझे बात याद आई थी लतीफ़, असल में यह है कि जानवरों में बाप मुतय्यन नहीं होता,
ऐसा ही है, बिल्कुल।
वहाँ माँ तो नॉमिनेट है, माँ का तो पता है, बाप का पता नहीं है। तो ये डिफरेंस है इंसानी सोसाइटी और हयावानी सोसाइटी में, इंसानी मुआशरे में और हयावानी मुआशरे में, हयावान में और जानवरों में बाप का पता नहीं होता, इंसानों में वो इंसानी मुआशरा वो ही होता है जिसमें बाप नॉमिनेट, और बाप
बेशक।
आपने आपने इतनी बड़ी बात कह दी है मुफ्ती साहब।
नॉमिनेट हो तो वो यतीम।
Bahar e Ramadan है, Bahar e Ramadan, Bahar e Ramadan है, Bahar e Ramadan। मेरे
Welcome back from the break viewers, आप देख रहे हैं Bahar e Ramadan और हमारे साथ मुफ्ती ताहिर तबस्सुम हैं, अलामा हसन रज़ा बाकिर हैं और हमें ज्वाइन किया है ब्रेक के बाद पाकिस्तान की बल्कि इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के मालिक हाफिज़ नूर सुल्तान सिद्दीकी। अस्सलाम वालेकुम नूर भाई, आपका तो नाम ही इतना प्यारा है क्योंकि मेरी बेटी का भी यही नाम है और फिर मेरे छोटे भाई का भी यही नाम है, तो और आपके आने से नूर ही नूर फैल गया।
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अच्छा, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत।
और आज टॉपिक भी हमारा कुछ ऐसा है मुफ्ती साहब, तो अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो मैं ऑडियंस की तरफ बढ़ना चाहूँगी, क्योंकि जब हमने यतीम, जब हमने ये वर्ड ही यूज़ किया तो सारी ऑडियंस ने कहा कि भाई हमने भी सवाल पूछने हैं, तो बेहतर है कि हम उन्हीं को एड्रेस करने दें डायरेक्टली आपको। ऑडियंस की तरफ बढ़ने से पहले ऑफ कोर्स उन यंग लोगों को भी आपसे मिलाना ज़रूरी है जो हमारी टीम का बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा हैं। ये जो आप क्रीम और maroon and white and maroon outfits में प्यारे प्यारे बच्चे सेट पे देख रहे हैं, हमारे साथ हैं बिया, हमारे साथ हैं अवीसा, and then we have with us Abdullah and we have with us Shakir. तो इस वक्त हम शाकिर से रिक्वेस्ट करेंगे कि पहला सवाल कौन पूछना चाहता है हमारे स्कॉलर से। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जो बहन का हक होता है वो भाई का होता है, ठीक है? अगर भाई ना दे बहन को हक और चाचू ना दे भतीजों को, वो भाई का हक होता है चाचू की तरफ से, तो इनकी क्या सज़ा है?
भाई बड़ा ही वैलिड क्वेश्चन है आपसे मुफ्ती साहब, आप ये वाला सवाल कवर कर लें कि अगर एक खातून बेवा है, राइट, उसका भाई उसको हक नहीं देता, वो भी ज्यादती उन बच्चों के साथ, खातून के साथ तो ज्यादती है लेकिन आगे से उसने अपने बच्चों का ही ख्याल करना था ना उससे, तो माँ की साइड से भी ज्यादती हो रही है, उन यतीमों को हक नहीं मिल रहा, उस साइड से चचे ताए फैमिली मेंबर्स कह रहे हैं कि भाई हमारा भाई चला गया तो हम इनको क्यों दें, उनकी सजा क्या है जो हक खा जाते हैं डायरेक्ट?
अच्छा देखिए, एक तो ये बात समझ लीजिए कि कुरान पाक उन इश्यूज़ को एड्रेस करता है और अहकाम उनके हवाले से नाजिल हुए जो सोसाइटी के अंदर ख़राबियाँ पाई जाती थी, और उस मुआशरे में क़ब्ल अज़ इस्लाम का जो दौर था उस मुआशरे में सबसे बड़ी ख़राबी यही थी जिसकी आप बात कर रहे हैं, आज भी वो एग्जिस्ट करती है। अगर आज भी पाई जाती है तो फिर ज़माना जाहिलियत और आज के दौर में फ़र्क नहीं रहेगा। यानी क्या करते थे वो, यतीमों का माल खाने के लिए हीले बहाने तराशा करते थे, जानबूझ के या तो उनकी आगे शादी नहीं करते थे, या यतीम बच्चियों को अपने पास खुद कोई रिश्तेदारों में से ढूंढा और शादी कर ली ताकि वो सारा माल जो है ना वो वो हड़प कर सकें और ना कोई उनको हक देना पड़ेगा ना कोई पूछने वाला होगा। तो इस पस मंज़र में आज हमारी ट्रांसमिशन का जो आगाज़ हुआ तो कुरानी आयात जिनकी तिलावत की गई उनमें इन डिटेल वो अहकाम मौजूद हैं जिनमें कहा गया है कि अगर मुसलमान हो, अगर तुम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हो तो यतीमों को उनका माल दो।
और तुम जो है उनका माल नाहक तरीके से ना खाओ, और तुम उनका अच्छा माल खुद रख के तो रद्दी माल के बदले में एक्सचेंज मत करो। और अगर यतीम बच्ची से शादी करनी है तो उसको बीवी के पूरे राइट्स दो, अगर नहीं दे सकते तो फिर सोसाइटी की दूसरी औरतें उनसे शादी करो। और अगली आखिरी बात जो आपने कहा कि उनकी सज़ा क्या है, तो पता है क्या कुरान पाक में कहा कि जो यतीमों का माल जुल्मन नाहक तौर पर खाते हैं, इन्नमा याकुलूना फी बुतूनहिम नारा, कहा वो अपने पेटों के अंदर आग डाल रहे हैं, आग, वो अपने पेट में आग डाल रहे हैं। और यही माल रोज़े माशर इसको सलाखें बना के उनके जिस्मों को दागा जाएगा, जिस्मों को दागा जाएगा और कहा जाएगा कि ये माल था जो तुमने नाहक तौर पर खाया था। लिहाजा हमने अगर कलमा पढ़ा है, हम मुसलमान हैं, तो अब हमें थ्योरी से प्रैक्टिकल की तरफ आना चाहिए।
और इसका ये मतलब भी नहीं है कि आप अपनी बहन के गले को पकड़ के कहें कि साइन कर कागज़ कि तूने मुझे दे दिया या माफ़ कर दिया।
हाँ। हाँ,
ज़बरदस्ती की माफ़ी कौन सी होती है भाई? अपनी खुशी से बहन कुछ करना चाहे वो और बात है, लेकिन एक बात लॉजिकल है कि एक औरत के अगर आगे से अपने बच्चे हैं, अपनी फैमिली है, वो क्यों अपना हक नहीं लेगी?
और बहनों को और उन बच्चियों को अवेयरनेस दी जानी चाहिए हर फोरम से कि वो डट जाए, उनका राइट है, वो लें अपना।
ताहिर भाई आप भी जानते हो और मैं भी जानती हूँ, बच्चियों का सबसे बड़ा फियर ये होता है कि अब्बा या घर के जो मर्द हैं वो बात करनी छोड़ देंगे, हमारा भाई हमसे बिछड़ जाएगा, हमारा भाई हमसे नाराज़ हो जाएगा, और वो अपना हक छोड़ देती हैं और दिल में यही खलिश रहती है।
अल्लाह
और वो भाई जिसने सब बेटी बेटियों की तरह अपनी बहनों का ख्याल रखना होता है, वो ही उसका हक छीन रहा होता है। खैर ये तो एक और एक और प्रॉब्लम है।
अलमिया मुआशरे।
अच्छा, आपने जो बात की उससे रिलेटेड मेरे ख्याल से हमारे पास एक और भी सवाल है। हाँ जी,
अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि एक जिस तरह यतीम बच्चे हो गए हैं तो उनके घर में उनके चचा थे जो अनमेरिड थे, तो उनकी जो बीवी हैं तो उनकी उनके साथ शादी कर दी, तो अब उनके जो बच्चे हैं, जो यतीम बच्चे हैं, अब वो जो है वो अब ये यतीम का जो हक़ होता है उससे वो यानी कि आज़ाद हो जाएंगे, हम लोग उनके लिए कुछ नहीं कर सकते क्योंकि उनको तो उनका वालिद मिल गया है, तो सारे वो फ़राइज़ उनके ही हो जाएंगे, हमारा तो कुछ नहीं है ना अब।
वालेकुम सलाम। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन अल्लामा साहब,
जी। अब देखिए यहाँ पर जैसे उनका सवाल था कि मसलन एक औरत बेवा हो गई है और वो शौहर के भाई से बाद में शादी कर लेती है।
क्योंकि अक्सर फैमिलीज में ऐसे होता है। और
अब जो उसकी औलाद है उसके बारे में देखिए, सबसे पहले माली तौर पर वो जो उनके बाप का इंतकाल हुआ है उसकी विरासत के हकदार ये बच्चे होंगे।
ऐसा नहीं है कि हम विरासत शादी की वजह से जो है उसके भाई की तरफ मुंतकिल कर दें। पहले जो माली तौर पर उनका हक है, उन बच्चों का वो हक दिया जाना चाहिए। अब दूसरी बात आ गई है, बस औक़ात ये माशरे में अलमिया होता है कि अब वल्दियत के खाने में माँ ने किसी दूसरे से शादी कर दी तो बच्चे की वल्दियत के खाने में उसका नाम लिख दिया जाएगा। नहीं, जो असल हकीकी सुल्बी वालिद है उसका नाम लिखा जाएगा। यहाँ पे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है जो आपने खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर फरमाया था जुमला कि मलऊन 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 मन दआ इला गैरी अबीही। आपने तीन दफ़ा फरमाया कि उस पर अल्लाह की लानत है कि बच्चा किसी का हो, वल्दियत के खाने में किसी और का नाम लिखा जाए। ये बहुत ज़्यादा माशरे में बस औक़ात ले पालक की वल्दियत के खाने में भी नाम तब्दील कर दिया जाता है और बस औक़ात ऐसे केसेस में भी कि माँ ने कहीं और शादी कर ली तो वल्दियत के खाने में वो पहले बाप का नाम नहीं है, दूसरे बाप का नाम। और यहाँ पे तीसरी चीज़ मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा, हमें कई ऐसी उम्महातुल मोमिनीन नज़र आती हैं कि जिनके बच्चों की परवरिश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई और बाद में ऐसे ही उनकी शादियाँ की जैसे अपनी बेटी को ब्याहा जाता है।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिल्कुल,
लिहाजा हमें उनको कफालत भी करना चाहिए बेशक।
आप गार्डियन बन सकते हैं, आप गार्डियन बन सकते हैं।
और इसीलिए शरीयत भी हमें यह कहती है कि ऐसे जो यतीम नाबालिग बच्चे होते हैं उनका एक वली मुकर्रर किया जाता है, यानी जो शरीय तौर पर उनकी सरपरस्ती करेगा, उनके माली फ़वाइद नफ़ा नुकसान को मद्देनज़र रखेगा और जब वो बुलूगत के उम्र को पहुँच जाएंगे फिर उनका माल वापस लौटाया जाएगा। और quran कहता है इस पर भी गवाह मुकर्रर कर लो कि हमने इनकी अमानतें इन्हें जैसे ली थी वैसे ही वापस लौटा दो।
वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया है सेगमेंट का और करोड़ों बातें अभी बाकी थी। हम ऑडियंस को मौका देंगे मज़ीद और सवाल आगे जाके पूछने का।